वेल हेलो, मेरा नाम है योगी और हमारी मुलाकात बार बार होगी। The legend of hanuman के इस सीरीज के हर एपिसोड में एक Disclaimer लिखा आता है कि हालांकि ये स्टोरी, ध्यान से सुनिएगा, हालांकि ये स्टोरी हमने वाल्मीकि जी ने लिखे हुए पौराणिक महाकाव्य रामायण से ली हो, लेकिन ये एनिमेटेड web series हमने सिर्फ एंटरटेनमेंट पर्पस के लिए बनाई है और इसे और इफेक्टिव बनाने के लिए हमने कुछ क्रिएटिव लिबर्टीज भी यूज की है। यानी कि मैं आपको थोड़ा डिटेल और प्यार से समझाता हूं। इस सीरीज को देखने वाले तीन किस्म की ऑडियंस की कैटेगरी हो सकती है। एक, जो इस सीरीज को इसलिए देखेगी क्योंकि उन्हें सिर्फ एंटरटेनमेंट से मतलब है। दो, जो इस सीरीज को पूरे भक्ति भाव के साथ देखेगी क्योंकि ये श्री hanuman jee की कथा को दर्शाती है। और तीन, जो इस सीरीज को बस इसलिए देखेंगे ताकि इसमें कुछ कमियां निकाल सके या कोई कंट्रोवर्सी क्रिएट कर सके। तो भाई लोग, ये तो आप ही जानो कि आप किस कैटेगरी के ऑडियंस में आते हो, लेकिन Disclaimer के हिसाब से जो क्रिएटिव लिबर्टीज के बारे में इन्होंने बोला है वो इस सीरीज में शायद भर भर के यूज की गई है, क्योंकि बात जब नॉन लिविंग यानी एनिमेटेड फिल्म मेकिंग की तरफ मुड़ती है तो ऑब्वियसली इमेजिनेशन पावर और ज्यादा बढ़ जाती है और ऐसी चीज क्रिएट की जा सकती है जो नॉर्मली लाइव एक्शन में पॉसिबल होती ही नहीं। तो इस सीरीज में आपको रामायण की स्टोरी, जो कि ऑलमोस्ट सबको पता ही है, वो स्टोरी तो है ही, लेकिन कुछ किरदार, कुछ अनकही स्टोरीज और कुछ घटनाएं ऐसी जोड़ी गई है जो फैंटेसी से भरी हुई है और जिसे देखने में एक अलग मजा भी आता है। अब सीरीज का नाम The Legend of Hanuman है, तो ऑब्वियसली इस सीरीज का 90% फोकस hanuman jee के किरदार पर है, because he is the hero of the film. इस सीरीज में बहुत ही आसान तरीकों से आपको ऐसे प्रश्नों के उत्तर मिल जाते हैं जो शायद किसी और सीरीज में या स्टोरी में आपको नहीं मिले होंगे या आपको पता नहीं होंगे। लाइक, क्या आपको पता है कि क्यों hanuman jee को पवनसुत कहा जाता है? या क्या आपको पता है कि क्यों बचपन में उनसे उनकी ताकत भुला दी जाती है या छीन ली जाती है? अगर तो आपको नहीं पता तो ये सीरीज आपको देखनी ही चाहिए। मुझे इसकी स्टोरी बताने की शायद जरूरत है नहीं, पर जिस तरीके से इस स्टोरी को रोमांचक करने के लिए कुछ एडिशनल क्रिएचर्स का यूज किया गया है वो एक अलग ही छाप छोड़ जाता है। और इस सीरीज के बीच-बीच में लंबी स्टोरी को समझाने का जो तरीका या कॉन्सेप्ट और साथ ही साथ जो क्रिएटिविटी यूज की गई है वो बहुत हद तक आई कैचिंग लगती है। कलर स्कीम और विजुअल्स ब्राइट एंड फ्रेश है जो आंखों को पॉजिटिवनेस से भर देती है। बात करें एनिमेशन की तो हाँ, इंप्रूवमेंट के चांसेस तो काफी है। See, I am talking about the animation only. VFX या बैकग्राउंड की बात मैं नहीं कर रहा हूं, क्योंकि आजकल जिस तरीके का एनिमेशन इस जनरेशन के बच्चे देखते आ रहे हैं, हर किसी की एक्सपेक्टेशन थोड़ी ज्यादा की ही होगी। पर इस सीरीज का एनिमेशन मोटू पतलू के एनिमेशन से तो 100 गुना आगे ही है। लेकिन आज से 13-14 साल पहले जो फिल्म आई थी रोड साइड रोमियो, उसका भी एनिमेशन तकरीबन ऐसा ही था। सो हाँ, ऑब्वियसली इंप्रूवमेंट तो होनी ही चाहिए थी। बट 13 एपिसोड के इस सीरीज में हर एपिसोड के बाद इवन स्टोरी हमें हमेशा से पता होने के बावजूद नेक्स्ट एपिसोड देखने की इच्छा हो ही जाती है, क्योंकि इस स्टोरी को काफी इंटरेस्टिंग तरीके से बुना गया है और क्योंकि रामायण एक महाकाव्य है तो इसे तेरह एपिसोड में भी खत्म नहीं किया जा सका है। जी हाँ, अब शायद इस सीरीज के दूसरे सीजन के लिए हमें साल भर का इंतजार भी करना पड़ सकता है, क्योंकि इसके लास्ट एपिसोड तक hanuman jee को सिर्फ उनकी शक्तियों के बारे में पता चला है। अभी तो लंका दहन बाकी है। इस सीरीज को सभी पॉइंट ऑफ व्यू से देखने के बाद मैं देता हूं इसे 3.5 आउट ऑफ 5 स्टार्स। वैसे अभी ये भी देखना बाकी है कि रावण का किरदार कैसा होगा और उसे आवाज किसकी दी जाएगी। अरे हाँ, आवाज से याद आया, इस वीडियो पर क्लिक करके आप इस सीरीज के सभी वॉइस आर्टिस्ट के बारे में जान सकते हो, जो मैंने अपने टैलेंट तड़का चैनल पर ऑलरेडी अपलोड कर दिया है। जरूर देखिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय श्री राम।